Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. And हम कर रहे थे ओबी की PLAYLIST जहाँ पे हमने चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट किया था। एंड चैप्टर नंबर फोर में अगर तुम्हें याद हो तो मैंने बताया था कि ये चैप्टर आपके दो पार्ट में बटा हुआ है, that is attitudes and value. Attitude का फर्स्ट पार्ट हमने कर लिया था, आज हम सेकंड पार्ट करेंगे एंड थर्ड पार्ट में Values करके खत्म कर देंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही छोटी होने वाली है बिकॉज इसमें दो ही टॉपिक्स हैं, एक measurement of attitudes and second major topic is factors affecting your satisfaction, uh, your work attitude. This particular topic and job satisfaction, factors affecting your job satisfaction. Okay, so दोनों ही टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसलिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट बन जाती है तुम्हारे लिए। Fine. Now when it comes to the first topic which is measurement of attitudes, इसमें कुछ हमारे क्या होते हैं, हमारे स्केल्स होते हैं, हमारे लेट्स से रिपोर्ट्स होते हैं, क्वेश्चनर्स होते हैं, जिससे हम अपने लोगों का, अपने लोगों का मतलब एम्प्लॉयज का Attitude मेजर करते हैं। ठीक है कि मैम क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, because at the end of the day HR जो होता है उसे देखना पड़ता है कि मैम लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन में, बिकॉज नेगेटिवली बिहेव करेंगे तो हमें उनके लिए कुछ करना पड़ेगा। ठीक है, लेट्स से कंपनी में कोई नए Changes आते हैं, Changes इंट्रोड्यूस करने से पहले हर ऑर्गेनाइजेशन ये ध्यान में रखती है कि मैम क्या मैं कोई ऐसा Changes ना कर दूँ जिससे सब मेरे खिलाफ बैठ जाए, सब धरने पे बैठ जाए, राइट। सो वो सिचुएशन अवॉइड करने के लिए हम टाइमली बेसिस पे इनका Attitude मेजर करते रहते हैं। Fine. Now the first way to measure is by self report. Now by the time I give, I'll give you the methods to measure the attitude, I'll show you the example first, ठीक है? बिकॉज़ तुम अगर एग्जाम्पल समझ गए तो ऑब्वियसली तुम उसे एक बार ट्रांसलेट करके लिख सकते हो बहुत आसानी से। Otherwise what will happen, I will keep telling you the theory and you will keep learning it. Learning is not the solution here, ठीक है, समझना is a solution. Now when it comes to the self report, as I said कि ma'am let's say for example Reliance company में इन्होंने कुछ Changes करने हैं, बहुत तगड़े Changes करने हैं जिससे हम एज अ एम्प्लॉय बहुत ज्यादा इम्पैक्ट होने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल मैम हम पूरे डिपार्टमेंट्स का रीस्ट्रक्चर करने वाले हैं, हम कोई नया टेक्नोलॉजी सिस्टम लाने वाले हैं। For example let's say chat GPT, ठीक है, चैट जीपीटी और ये सब हम एआई लाने वाले हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन में। अब एआई की वजह से मैम कुछ लोगों को नई स्किल सीखनी पड़ेगी, नया Attitude आएगा, कुछ लोग उसके अगेंस्ट होंगे, कुछ लोग उसके साथ होंगे, ठीक है, तो वो सब मुझे मेजर करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगी मैम, एक क्वेश्चनियर बनाऊँगी जहाँ पे मैं अपने अकॉर्डिंग कुछ क्वेश्चंस डालूँगी, ठीक है। क्या डालूँगी, for example yes I feel confident that I can adapt to new changes. So these are the questions that I have put for my employees in my questionnaire. Fine.
अब मैं लोगों से क्या रिक्वेस्ट करूंगी कि भाई you know you just, uh, do the scaling, ठीक है। आप क्या करो, ये सेल्फ रिपोर्ट जो क्वेश्चनर है, ये सेल्फ रिपोर्ट जो क्वेश्चनर है, ठीक है, उन पे क्या करो, अपनी इंसाइट्स दो। क्या दो, अपनी इंसाइट्स दो, सो that मैं क्या कर सकूं, जो मुझे Changes करने हैं वो सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर सकूं, वो सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर सकूं। मुझे आगे जाके कोई भी लड़ाई झगड़ा, कोई भी धरना, ये सब कुछ नहीं चाहिए, because this will impact my organization negatively. Hence, I don't want such things. Therefore, I want to see majority लोग इसके खिलाफ है या मेजोरिटी लोग इसके साथ है, ठीक है। तो सेल्फ रिपोर्ट की अगर मैं थ्योरी पढ़ूं तो क्या है, it is nothing but report based on your judgments and attitudes, ठीक है। जो क्वेश्चन में एज एन इंटरव्यूअर मैंने पूछा था, अब मुझे लोगों की जजमेंट पता चलेगी, मुझे लोगों का Attitude पता चलेगा। सो, जब मैं डिसीजन बनाऊंगी कि आखिर ये चेंज इंप्लीमेंट करना है या नहीं करना, मैं इन क्वेश्चनेयर के आंसर्स को कंसिडर में, कंसिडरेशन में लूंगी। इसलिए ही तो किया था, इसलिए ही तो ये मैंने मेहनत करी थी कि पहले मैं क्वेश्चनेयर बनाऊं, फिर उन्हें बांटू सब में, लो सर लो सर लो सर, कर दो कर दो कर दो, प्लीज फिल कर दो, ठीक है। तो इसलिए ही तो मैंने किया था। So while making decision I will be considering that. And however in self report एक डिसएडवांटेज है। क्या मैम? लोगों का ओपिनियन चेंज हो सकता है, लोगों के आंसर्स चेंज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे तुम 10 दिन पहले पूछो, ठीक है, मैं एआई से बहुत ही ज्यादा परेशान था, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद था एआई, मैम क्यों ला रहे हो, मैंने वो रिपोर्ट बहुत नेगेटिवली भर दी, ठीक है, वो क्वेश्चन है मैंने सब में लिख दिया strongly disagree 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 disagree, ठीक है। अब मैम जब ट्रेनिंग हुई, मैम जब चेंज आया, मैं ऐसे हो गई, वाह इसने तो मेरा काम आसान बना दिया, ये तो बहुत अच्छा चेंज था, तो मेरा ओपिनियन चेंज हो गया। मैम अगर अब आप क्वेश्चन मेरे से फिल करवाओगे, मैं agree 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 strongly agree ये सब करूंगी, ठीक है। सो सेल्फ रिपोर्ट का ये थोड़ा डिसएडवांटेज है कि मैम हमारे ओपिनियन चेंज होते हैं, मैम रियल लाइफ में भी चेंज होते हैं। पहले मेरे को अपनी बेस्ट फ्रेंड दुश्मन लगती थी, अब वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है। So opinions change over a period of time. So ये था आपका first method. Now let's come to the second method, that is Likert scale. Now क्या होता है, आप अगर किसी भी रेस्टोरेंट में जाते हो आपको ये आता होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आजकल आप इंस्टा से किसी भी you know किसी भी इंस्टा से कुछ ऑर्डर करो, एकदम स्क्रीन पे पॉपअप होता है, are you satisfied with our service, did you like the product, ठीक है। तो ये very unsatisfied, unsatisfied, neutral, satisfied, very satisfied, तो ये सब चीजें आपको एक फॉर्म मिलता है, चाहे आप किसी रेस्टोरेंट में जाओ, चाहे आप कोई प्रोडक्ट खरीदो, ये हमने फॉर्म देखा होगा, ठीक है। क्या आपको प्रोडक्ट का डिजाइन अच्छा लगा, प्रोडक्ट पैकेजिंग, सो ये सब चीजें, ये सब स्केल हम अपने आप देखते हुए आ रहे हैं एंड हमने ये देखा हुआ है, हमने ये देखा हुआ है, ठीक है। तो ये है हमारा second way through which we can measure the attitude of people. Fine. So इसमें बेसिकली साइकोलॉजी क्वेश्चनर होते हैं जहाँ पे मैं लोगों का Attitude और ओपिनियन मेजर कर रही हूँ। मैम सारे के सारे स्केल उनका ओपिनियन और उनका Attitude ही मेजर करने वाले हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम डिफरेंट लेवल्स रखते हैं। क्या करते हैं, हम डिफरेंट लेवल्स रखते हैं फ्रॉम 1 टू 5 और 1 टू 7, ठीक है। उसके हिसाब से लोगों को या तो अग्री करना होता है या डिसअग्री करना होता है। फाइन। तो हम क्या करते हैं, हर अग्री और डिसअग्री को एक स्कोर देते हैं, ठीक है। Let's say agree को 1, then strongly agree को 2। So this is how we do the scoring, ठीक है। तो बेसिकली अगर तुमने कोई भी क्वेश्चन है देखा होगा, जैसे मैंने अभी एग्जांपल में दिखाया, so these are certain things that are mention in that particular form. तो हम ऐसे टिक नहीं करते, खाना अच्छा था, you know खाना तो बहुत अच्छा था मैम, दाल मखनी बेकार थी, पनीर टिक्का बहुत अच्छा था, ठीक है, just an example. Okay, so basically ऐसे ही हम क्या करते हैं, वर्क एनवायरनमेंट में करते हैं। क्या करते हैं, वर्क एनवायरनमेंट में करते हैं। Now the third type of scale is Osgood scale. Osgood scale क्या कहता है मैम, सिनोनिम और एंटोनिम। तो इसमें क्या होते हैं, हम दो ऑपोजिट वर्ड्स रखते हैं। क्या, let's say मैं ऑरेंजेस के ऊपर तुम्हें फॉर्म फिल करवा रही हूँ, तो एक जगह हेल्दी और एक जगह अनहेल्दी, तो that is opposite, that is opposite, ठीक है। Is it good tasting, is it bad tasting? So you depend, depending upon whatever you wish to answer, you just tick this particular thing, right? So ये समझ में आया। Was the food, you know, was the restaurant expensive, was it affordable? तो कितना एक्सपेंसिव लगा, कितना अफोर्डेबल लगा। अगर इस साइड देते जाओ, जाते चले जाओगे तो मैम अफोर्डेबल की तरफ दे रहे हो, एंड अगर इस साइड जाओगे तो एक्सपेंसिव, ठीक है। I hope ये समझ में आया। नाउ इसमें क्या होता है मैम, डिफरेंशियल स्केल होता है, ठीक है। It can be on the object even concept. For example let's say हमारे जिम में एक नई मशीन आई है, तो हम लोगों को बांटते हैं, क्या तुम्हें ये मशीन अच्छी लगी, अच्छी लगी, अच्छी लगी, नहीं अच्छी लगी, बहुत अच्छी लगी, ठीक है। So that is the two opposite words. तो बेसिकली ये 7 पॉइंट्स का होता है एंड हम कुछ एडजेक्टिव्स यूज करते हैं जिनका मीनिंग बिल्कुल ऑपोजिट होता है। That is known as 7 point rating scale. What it is called as 7 point rating scales. Okay, ये एडजेक्टिव्स कौन चूज करता है? ऑब्वियसली मैम मैनेजर। एम्प्लॉय अगर खुद का मेजर करने बैठ जाएगा, खुद के एडजेक्टिव्स डालने लग जाएगा, तो उसका पर्पस डिफीट हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक मैनेजर को ये देखना है कि क्या लोग अपनी जॉब एंजॉय कर रहे हैं या नहीं कर रहे, are they liking their job और नॉट। सो एडजेक्टिव्स कौन कौन से यूज करेगा, enjoyable and boring. So these are opposite words, right. So 1 to 7 की स्केल पे वो मेजर करेगा कि किसने लोगों ने कैसे आंसर किया। फॉर एग्जाम्पल 1 टू 7 क्यों बोल रही हूं मैं, सी ऐसे वीक 1 स्ट्रॉन्ग 7, तो एक यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लिखा होगा, यहाँ पे वीक लिखा होगा, तो 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। सो ये होता है आपका 7 पॉइंट रेटिंग स्केल, फाइन। तो ऑसगुड्स में क्या याद रखेंगे, seven, seven point rating scale. Ma'am अब हमें ये याद कैसे रहेगा, ठीक है, इसमें हम कंफ्यूज हो सकते हैं कि ये लाइकर्ट स्केल है या हम दूसरे मेथड से इसे कंफ्यूज कर सकते हैं। I will tell you a short technique to remember it. कैसे मैम, ये तो समझ में आ गया कि ये एडजेक्टिव्स ऑपोजिट होने वाले हैं, ये एडजेक्टिव्स ऑपोजिट होने वाले हैं, तो ये वाला पॉइंट तो हम लिख देंगे, एग्जाम्पल भी लिख देंगे, बट ये 7 का फिगर याद नहीं रहेगा। तो गाइस इसके जरा लेटर्स काउंट करो, 1 2 3 4 5 6 7, याद रहेगा। So this is a short technique through which you can remember, through which you can remember. The last method is sociometry. The last method is sociometry. Sociometry में मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है, एक स्कूल का एग्जाम्पल देती हूँ, तुम्हें स्कूल की याद दिलवाती हूँ, ठीक है। अब टीचर को देखना है कि कौन मेरी क्लास में लीडर बनने के काबिल है, कौन ग्रुप में बहुत बढ़िया काम करेगा। सोशियो, सोशल, कैसे याद रखोगे? सोशियो, सोशल, ठीक है। तो ये फिगर याद कर लेना, सोशियो, सोशल। गाइज नाम, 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 हमेशा नाम के पीछे पड़ जाओ, ठीक है। एक एग्जाम्पल देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या किया, एक सोशियोमेट्रिक क्वेश्चनेयर प्रिपेयर किया, ठीक है। यहाँ पे मुझे लोगों की क्या जाननी है, सोशल प्रेफरेंस जाननी है एंड उनके रिलेशनशिप देखने हैं आपस में। अब कुछ बच्चे क्लास में होते हैं बहुत ही ज्यादा इंट्रोवर्ट होते हैं मैम, वो किसी से बात नहीं करते। कुछ होते हैं बहुत ही क्लास में सबसे ज्यादा बात कर रहे होते हैं, सबसे फ्रेंड्स होते हैं, वो they have that leader capabilities. तो वैसे ही मैनेजर्स अपनी ऑर्गेनाइजेशन में लीडर्स चूज करता है कि भाई इसे काम दे देता हूँ। तो क्लास का जब मॉनिटर डिसाइड होता है तो इसी बेसिस पे होता है, ठीक है। तो क्वेश्चनेयर में क्या होगा, अब इसमें हम देखेंगे, हम हर बच्चे को क्वेश्चनेयर देंगे, भाई तेरे 3 बेस्ट फ्रेंड कौन है, ठीक है, तो किसके साथ ग्रुप एक्टिविटी करना चाहेगा, who do you go to work for the, uh, you know help with the school work. So let's say ये रुचि है, ठीक है, साक्षी है, ये पी है, ये क्यू है। सो, देखो अब क्यू ने आंसर किया मैम ये तीनों मेरे बेस्ट फ्रेंड, इसने भी आंसर किया ये तीनों मेरे बेस्ट फ्रेंड्स, ठीक है। अब उसने बोला कि मैम ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है school group. So this is how, how we are connecting everybody's answer to each other, ठीक है। तो इसने ये आंसर दिया। Can you see the lines? These lines indicate the relationship and these indicate the person, ठीक है। तो ये है आपका sociometry. Sociometry will help you to understand how people interact and connect, ठीक है। ये हमारी हेल्प करेगा कैसे मैम एवोल्यूशन करना है, पोजीशंस देनी है, ऑर्गेनाइजेशन में पोजीशंस कैसे बांटती है। People differ in their official and personal relationship. अब कुछ लोग ऑफिस में होते हैं कि सबके साथ फ्रेंड्स होते हैं, सबके साथ अच्छी बना के रखते हैं, और कुछ फ्रेंड्स होते हैं जिनके एक दो सिर्फ फ्रेंड्स होते हैं, right. Sociometry considers actual group cons-, uh, constitution and member behavior before proposing a social program. So social program अगर मुझे कुछ undertake करना है, so before that I will be undertaking a sociometry test, sociometry questionnaire or whatever you would like to call it as. Got it? Guys, this was the four, uh, you know, four methods. First, sociometry, social से याद रखो. Osgood's सात adjectives, 7 point rating scale. Likert, ma'am, हर restaurant में जाते हैं. And finally, self-report. Finally, self-report. Okay. So this is how you need to understand all four methods to measure the attitude, to measure the attitude. Now let's come to the second topic. अभी सिर्फ 15 मिनट हुए हैं और आपका एक टॉपिक खत्म हो गया. Now second topic, guys, if you like my video, please comment. These comments actually appreciate me a lot to do the best work. Trust me, I receive lot of hatred comments too, and I just keep on removing. I just ignore them as hell. But it actually feels very good to see a positive comments. मैं literally ensure करती हूँ that I reply to each and every comment. Okay, this is actually shows कि हाँ मैं पढ़ती हूँ, not that कि तुमने छोड़ दिया मैम तो देखती नहीं है, मैं देखती हूँ, ठीक है। Now let's come to the second point, that is second topic, which is attitudes related to work. How people, uh, you know, how people actually behave. What are their certain attitudes relating to the work? What am I going to cover in this topic? How am I going to structure it? एक बेस बनाते हैं, let's say पूरी बिल्डिंग का वो होता है ना, uh, क्या बोलते हैं उसे यार, uh, खांचा नहीं, बिल्डिंग का फर्स्ट फ्लोर या ग्राउंड फ्लोर, वो पार्किंग, मतलब यार बेस बेस बनाती हूँ मैं टॉपिक का, ठीक है। Attitudes related to the work. Now attitudes क्या होते हैं? Attitude is nothing but the feeling and opinion, ठीक है। अब तुमने अपनी रियल लाइफ में भी देखा होगा, कुछ लोग अपनी जॉब से बहुत खुश होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल टचवुड, मैं अपनी जॉब से बहुत खुश रहती हूँ बिकॉज मैं वो ही करती हूँ जो मुझे पसंद है, दैट इज टीचिंग, ठीक है। अब मैं टीचिंग करती हूँ, मैं अपनी बुराई की, यू नो, जॉब की बुराई बहुत करती हूँ, कभी कभी करती हूँ, बहुत कम करती हूँ, ठीक है। अब कुछ लोग तुमने देखा होगा बहुत रोते रोते रहते हैं, हे यार जॉब, हाय मंडे, हाय मैम, फिर मेरा बॉस मंडराएगा मेरे सर पे, ठीक है। तो ये होता है आपकी फीलिंग्स, ये होता है आपकी ओपिनियन कि आपको अपने जॉब के बारे में कैसा लग रहा है, ठीक है। एंड उसी के अकॉर्डिंग आप बिहेव करते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई रोता धोता रहता है, किसी को अपनी जॉब नहीं पसंद, तो ऑब्वियसली वो कम काम करता है, वो मतलब रो रो के काम करता है। बट अग, उसे अगर ओवर टाइम के लिए कह दो उसकी शक्ल बन जाएगी। बट अगर मेरे को कोई ओवर टाइम के लिए कहता है या स्टूडेंट कोई डाउट के लिए पूछता है तो मैं खुशी खुशी करती हूँ, ठीक है। Why? Because I am ready to commit extra hours because I love my job, I feel positive about my job, ठीक है। नाउ हाउ Attitude, मैम कैसे वो, how what Attitude include, कैसे वो पे हो रहे हैं, कैसे वो काम कर रहे हैं, उनके कलीग्स, उनके रिवॉर्ड्स, सो ये सब बेसिस पे आप डिपेंड करते हो कि आप कैसे बिहेव करने वाले हो, राइट। आपका Attitude पॉजिटिव भी हो सकता है जो कंपनी के लिए बहुत अच्छा होगा, बेटर प्रोडक्टिविटी आएगी। आपका Attitude नेगेटिव भी हो सकता है जिसकी वजह से कंपनी को लॉसेस भी हो सकते हैं, right. It is very important for the organization to understand कि लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं, को लोग कैसे फील कर रहे हैं अपनी जॉब के बारे में। माइक्रोसॉफ्ट एंड गूगल में इतना सुंदर ऑफिस, इतना अच्छा ऑफिस, इतना सारा खाना, इतना सारा जिम, इतना सारा यू नो फैसिलिटीज क्यों देते हैं? जिससे तुम अपनी जॉब को प्यार करो, ठीक है। तो that is where you need to understand how people are behaving, how people are reacting and feeling about the job they are into. Now the next is the job satisfaction. The first is the job satisfaction. एक ये फीलिंग है, मैम मैं अपनी जॉब से सेटिस्फाइड हूँ। अच्छा मुझे एक बात बताओ, तुम ज्यादा काम कब करोगे? जब तुम अपनी जॉब से सेटिस्फाइड होंगे या जब तुम अपनी जॉब से अनसेटिस्फाइड होंगे? मैम ऑब्वियसली सेटिस्फाइड होंगे। बट ये सेटिस्फैक्शन आती कैसे है? मैम ये सेटिस्फैक्शन बहुत चीजों पे डिपेंड करती है, ये सिर्फ हमारी सैलरी पे डिपेंड नहीं करती, ये चीजें बहुत चीजों पे डिपेंड करती है। फॉर एग्जाम्पल मेरे लोग, ठीक है, वहां पे जाके मुझे मजा आता है, मैं उनके साथ ऐसे काम पे टिक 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 टक करती रहती हूँ, मुझे टाइम का पता भी नहीं चलता। तो that gives me a sense of satisfaction, that gives me a sense of satisfaction, fine. तो जॉब सेटिस्फैक्शन क्या बताता है कि हम अपनी जॉब के बारे में कैसा फील कर रहे हैं, ठीक है। अगर तुम अपनी जॉब के बारे में खुश हो, हैप्पी हो, then your attitude is, attitude is positive. Obviously ma'am ये फीलिंग है, कोई मेरी फीलिंग को टच नहीं कर सकता, कोई मेरी फीलिंग को टच नहीं कर सकता, right. This is something intangible. अगर तुम अपनी जॉब पे खुश हो, ऑब्वियसली तुम उसे क्या बोलोगे, job satisfaction, job satisfaction, right. Then obviously if you are satisfied, it will uh, it would result in better results, मतलब तुम बेटर रिजल्ट्स दोगे जॉब पे, फाइन। अब तुम्हारे कौन से फैक्टर्स हैं जो तुम्हें कॉन्स्टिट्यूट करेंगे फॉर द जॉब सेटिस्फैक्शन? तीन फैक्टर होते हैं, personal factor, group factor, organisation factor. ये तीनों मैं पहले किसी टॉपिक में समझा चुकी हूँ। Let me know in the comment section कौन सा टॉपिक था जिसमें ये फैक्टर्स थे। गाइस ये टॉपिक्स पहले आ चुके हैं। Personal factor, individual person, group की बात हो रही है, लोगों की बात होगी, ऑर्गेनाइजेशन में वर्क एनवायरनमेंट की बात होगी। It is self explanatory, it is self explanatory, ठीक है। जॉब इन्वॉल्वमेंट, कितना इन्वॉल्वमेंट है मेरा, कितना मैं डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर रही हूँ। अगर मेरे से कोई कुछ नहीं पूछ रहा, मैं आ रही हूँ नौ बजे, जा रही हूँ पांच बजे, कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है मेरी, obviously that would lead to sort of a negative. अगर इन्वॉल्वमेंट है, I would be super happy, I would be super happy, ठीक है। तो क्या मैं अपनी जॉब से इंगेज हूँ, ठीक है। अगर मैं इन्वॉल्व हूँ तो ऑब्वियसली मैं ज्यादा काम करूंगी, मैं ज्यादा कंट्रीब्यूट करूंगी गोल्स की तरफ, मैं ज्यादा प्राइड लूंगी कि हाँ yes I have completed, yes my team did it. That is the involvement, that is the involvement. जो लोग अपनी जॉब से इन्वॉल्व होते हैं उनके ऊपर एक प्रेशर भी होता है, क्या मैम, रिस्पॉन्सिबिलिटी, एंड वो बहुत अच्छे से काम करते हैं। अगर तुमने मैनेजर्स को देखा होगा, सीनियर मैनेजर्स को देखा होगा, उनकी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा होती है। क्या होती है? बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट होती है, ठीक है, because they feel there is a sense of responsibility, there is a feeling of responsibility, and वो अपना काम बहुत सीरियसली लेते हैं, ठीक है। Obviously ma'am they are always excited to take the new challenges, ठीक है। तुमने अपने ग्रुप में भी देखा होगा, एक बंदा ऐसा जरूर होता है जो रिस्क लेना चाहता है, जो चैलेंजेस लेना चाहता है, जो एकदम you know खड़े होके बोलता है मैम मैं कर दूंगा, ठीक है। So that is the involvement. Lead to the dedicated and productive workers. तो हम ऑर्गेनाइजेशन वालों को यही चाहिए होता है कि मैम डेडिकेटेड एंड डेडिकेटेड लोग मिले, जो इन्वॉल्व रहे, जो मजे करे, जो आगे चैलेंजेस ले, वो ही आगे जाके मेरी कंपनी का नाम रोशन करेंगे। The next is the organizational commitment. Next is organizational commitment about how strongly an employee is involved with and identifies with the organization they work from.
They work for. Now मैं ऑर्गेनाइजेशन की तरफ कितनी कमिटेड हूँ। तुम अगर एक रिलेशनशिप में होते हो तो तुम अपने ऑपोजिट पर्सन से कितना कमिटेड हो, कितना कमिटेड हो, वो अगर तुम अच्छे से कमिटेड हो, you feel good about it, then your relationship works, then your organization works, right? तो कमिटमेंट को एज अ रिलेशनशिप सोचो, ठीक है। अगर let's say you guys are not committed towards each other, you don't care what other person think, then the organization, then the relationship will not succeed. Similarly, अगर ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉय कमिटेड है towards the organization, which is nothing but the relationship, it will grow, it will succeed. But in case of opposite, then the things won't work in a positive manner. Now, how strongly an employee is involved, okay? High organizational structure, high organizational commitment मतलब एम्प्लॉय कदर करता है, किसकी कदर करता है? गोल्स की कदर करता है, ऑर्गेनाइजेशन की कदर करता है, ठीक है। सो गाइज, ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट को एज अ रिलेशनशिप सोचो, ठीक है। अगर तुम एक रिलेशनशिप पे खुश, खुश हो, ऑब्वियसली तुम बार-बार मिलने की कोशिश करोगे, तुम बहाने कम ढूंढोगे, तुम छुट्टी मारने के बहाने कम ढूंढोगे, ठीक है। सो ऑब्वियसली अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में एक बंदा कमिटेड है, वो छुट्टी कम लेगा, वो डेडिकेटेड रहेगा, वो विलिंगली करेगा काम, वॉलेंटरली काम करेगा, फोर्सफुली नहीं करेगा, ठीक है। Then subordination of individual goals. Guys, ये मैंने टर्म यूज करी थी चैप्टर नंबर 1 में, इसका मतलब बताओ। Let me know the meaning of this particular term in the comment section. Participation in decision making process. Then types of organizational commitment. किन किन तरीके की कमिटमेंट होती है मैम? अफेक्टिव। कुछ कुछ लोगों को ना अटैचमेंट हो जाती है। I have seen people in the same organization for 15 years. I have my friend, वो 15 साल से एक ही कंपनी में काम कर रहा है मैम, उसे अटैचमेंट हो गई, अफेक्टिव कमिटमेंट हो गई। देन नॉर्मेटिव कमिटमेंट, ठीक है। अब हम उसकी केयर करने लगे, ठीक है। मैं बहुत ही ज्यादा ऑब्लिगेटरी फील कर रही हूँ towards the, uh, work ethics, that is nothing but the loyalty, that is nothing but the loyalty. Then continuous commitment ma'am, because अगर हम छोड़ के जाएँगे हमारे ऊपर ही कॉस्टली पड़ेगा, हमें ही कॉस्टली पड़ेगा, because of the pension plans, lack of better opportunities, which is actually happening in today's time, which is actually happening because of the job scarcity in India. ठीक है, last topic of this particular, uh, video and this particular whole attitude topic, एक निमोनिक्स देने वाली हूँ, जो अभी तक वीडियो देख रहा है, लेट मी टेल यू, तुम्हें बहुत एडवांटेज होने वाला है बिकॉज ये क्वेश्चन आ सकता है, ये क्वेश्चन आ सकता है एंड हेंस मैं तुम्हें एक निमोनिक देने वाली हूँ। क्या देने वाली हूँ? एक निमोनिक देने वाली हूँ। What are the factors affecting the job satisfaction? Guys खुद दिमाग लगाओ, क्या फैक्टर्स हो सकते हैं जो तुम्हारी जॉब सेटिस्फैक्शन को इम्पैक्ट करेंगे। जिसे जॉब सेटिस्फैक्शन का मतलब पता है वो ये बिना पढ़े भी लिख सकता है, वो ये बिना पढ़े भी लिख सकता है। बस एक बार सुन लो। First is the personality. कुछ लोग नेचुरली हैप्पी होते हैं, कुछ लोग को जबरदस्ती हैप्पी नहीं करना पड़ता, कुछ लोगों को जबरदस्ती के सोशल प्रोग्राम या एचआर के वो सारे जो टेंट्रम्स होते हैं उनके बिना भी वो खुश रहते हैं, उनके बिना भी वो खुश रहते हैं, उनकी पर्सनालिटी ऐसी होती है। चैप्टर नंबर थ्री में हमने पर्सनालिटी पढ़ी थी, उसी की बात हो रही है। इंटरेक्शन विद द एनवायरमेंट, अगर पर्सन जॉब फिट है, अगर पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट है तो वो मैटर करता है। अगर मैं अपनी जॉब से, अपने वर्क एनवायरनमेंट से खुश हूँ, then I am satisfied. Job characteristics, job characteristics, job characteristics मतलब स्किल्स, वैरायटी, ठीक है। अगर मेरी जॉब में मुझे अपॉर्चुनिटीज मिल रही है कि मैम मैं अपनी स्किल्स इनहेंस कर सकती हूँ, मुझे ट्रेनिंग मिल रही है, मुझे सारी चीजें फैसिलिटीज मिल रही है, ऑब्वियसली मेरी job characteristics will help me to be satisfied in the job. Then interpersonal relationship, हो सकता है मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड्स बन सक बन गए, हो सकता है मैंने एक ट्रस्ट बिल्ड कर दिया मैनेजर्स के ऊपर, सीनियर मैनेजर्स के ऊपर, पार्टनर्स के ऊपर। Then the relationships that you develop. Stress, अगर तुम्हारी जॉब में बहुत तगड़ा स्ट्रेस है, मैम आके नींद नहीं आती मुझे, पूरी रात में टेंशन में रहता हूँ, you will never be satisfied with your job. If you are satisfied then it's your problem, ठीक है। अगर आप अपनी प्रेशर की वजह से सो नहीं पा रहे हो, अगर आप अपनी जॉब की वजह से किसी दिन सो नहीं पाए, guys that job is not giving you enough job satisfaction, ठीक है। कई बार this is good stress also, positive stress also, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्रिएटिव वर्क होता है, but negative stress is very harmful. Then work life balance, आज के टाइम में ये टर्म बहुत ही ज्यादा कॉन्ट्राडिक्टरी है, पता नहीं, I don't know, it is often confused with the hustle life, but I strongly believe that there should be a proper work life balance, ठीक है। I know there would be a lot of influencers confusing it with the hustle life, but I don't believe it. मुझे लगता है हसल लाइफ भी अपनी जगह है एंड वर्क लाइफ बैलेंस भी अपनी जगह है, ठीक है। तो जॉब सेटिस्फैक्शन उससे होता है। The basic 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 short form that you can use is the Cipla RISE. Guys, अगर तुम कभी भी कोई भी शेयर लेते हो तो तुम क्या प्रे कर रहे हो ऑल द टाइम? हाय बढ़ जाए बढ़ जाए बढ़ जाए बढ़ जाए बढ़ जाए बढ़ जाए, उसका प्राइस बढ़ जाए, उसका प्राइस बढ़ जाए। Cipla RISE, Cipla R I S E. Okay ma'am, ये टर्म कैसे यूज करना है? गाइज मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं, अ, उसमें वॉवल्स अपने आप ही डाल देती हूँ, ठीक है, उसमें अपने आप ही वॉवल्स डाल देती हूँ। तो सी आई पी एल ए, ठीक है, राइस में आर आई एस ई, ठीक है। So this is how you can remember the factors in just 2 minutes. I hope you like this technique. I hope these mnemonics and short techniques are helping you guys to remember in the exam time. Otherwise, you will keep on learning, you will keep on learning, and you will tend to forget in the final examination. So that's it for this particular video. I'll see you in the next video now, where we will be winding up with the values and we will be done with chapter number 4. Thank you so much. Bye-bye. Take care. All the very best.